नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Share Market Analysis में। दोस्तों यहां पे आप सभी के साथ बात करूंगा टीसीएस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। शेयर में आज आपको एक तूफानी तेजी आती हुई दिख रही है। मैं आपसे ज्यादा कुछ नहीं, बस अगर मैं देखूं तो जो पहले एक दिन पहले हुआ फ्राइडे को, वो आज रिवर्सल हो गया पूरी तरीके से। मार्केट में शानदार एक अपसाइड देखने को मिल रही है अमेरिका के बाजार की तेजी के बाद, और नैस्डैक इंडेक्स में भी ढाई परसेंट की तेजी थी, तो उसके साथ हमारे IT stocks भी बाउंस बैक रिकवरी देते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या करें इस तेजी के बाद, क्या यहाँ पे हमें खरीदारी करने का मौका मिल रहा है या फिर अपनी पोजीशन से एग्जिट लेने का समय है, वो एग्जिट ले लेना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड इसी के बारे में डिस्कस करता हूं एंड बात करेंगे कि कैसे रह सकते हैं आज इस कंपनी के जो फाइनेंशियल नंबर्स आने वाले हैं वो, और आपको फाइनेंशियल नंबर्स से पहले क्या करना चाहिए इसके बारे में आंसर देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मार्केट से रिलेटेड हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों अगर टीसीएस के बारे में बात करूं तो आज यही है जो मार्केट को अप ऊपर ले जाने का काम कर रहा है, यानी कि लगभग लगभग पौने तीन परसेंट ऊपर है स्टॉक, और इसका डेज हाई देखें तो 3314 का है, 3300 पे अभी ट्रेड कर रहा है। जो स्टॉक के पूरे एवरेज वॉल्यूम है दिन के दौरान जो ट्रेड होते हैं वो अराउंड 16.5 लाख शेयर्स हैं, और अभी तक स्टॉक में 15.8 यानी ऑलमोस्ट 16 लाख शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं। तो ये आपको दिखा रहा है कि स्टॉक में स्टॉक के रिजल्ट से पहले अच्छे वॉल्यूम्स आ रहे हैं, प्लस तेजी बन रही है, यानी कि कुछ लोग हैं जो पॉजिटिव बैठे हैं नंबर्स से आने से पहले कि नंबर्स अच्छे आएंगे इस होप में, या फिर नंबर्स खराब आएंगे स्टॉक गिरेगा और हम और खरीदेंगे, वो उन्हें पता होगा, हमें नहीं पता। लेकिन हाँ, इतना जरूर दिख रहा है कि एक्शन बड़ा होता हुआ दिख रहा है यहाँ पे स्टॉक में नंबर्स आने से पहले। अब आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए इसके बारे में आते हैं, लेकिन उससे पहले मैं बताता हूं नंबर्स कैसे आ सकते हैं। तो टीसीएस की बात करें तो टीसीएस अपने नंबर्स जो है वो अच्छे पेश कर सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंस जो हमें देनी है वो देनी है कि कैसी रहेगी मैनेज, मैनेजमेंट की कमेंट्री, गाइडेंस, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे भी ज्यादा कि नंबर्स कैसे आते हैं। देखिए नंबर्स अच्छे आए, लगभग रेवेन्यू में 7% के क्वार्टर ऑन क्वार्टर जंप की उम्मीद है, एंड प्रॉफिट में अराउंड 11 टू 14% के जंप की उम्मीद है, ऐसा मार्केट मान के चल रहे हैं, एनालिस्ट मान के चल रहे हैं। बट सबसे इंपॉर्टेंट होगा गाइडेंस, आगे का आउटलुक वो कैसा रहता है मैनेजमेंट का, कैसा गाइडेंस देती है, क्या होप है उनकी आगे के quarter four, Q one, next financial year के, वो मैटर करता है। और अब आपको क्या करना चाहिए रिजल्ट से पहले, इसके बारे में बात करता हूं। देखिए रिजल्ट से पहले दो लोगों के लिए राय है, पहला उनके लिए जिन पे ऑलरेडी पोजीशन है और इन्वेस्टर है, दूसरा जो ऑलरेडी पोजीशन होल्ड करते हैं बट ट्रेडर है, एंड एक और जो फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं, चाहे वो इन्वेस्टर हो या वो ट्रेडर हो। तो चलिए तीनों के लिए एक एक करके डिस्कस करता हूं। सबसे पहले बात करते हैं जो ऑलरेडी इस स्टॉक में निवेशित हैं, इन्वेस्टर्स हैं, तो उनको कुछ नहीं करना है, ना फ्रेश बाइंग ना अपनी पोजीशन से कटिंग कट करनी है।
अगर स्टॉक के नंबर्स अच्छे आते हैं, ऊपर जाता है तो आप पे ऑलरेडी पोजीशन है, बहुत अच्छी बात है। अगर नंबर्स खराब आते हैं, कुछ भी खराब होता है, स्टॉक गिरता है किसी भी रीजन से, तो आपको एवरेज करना है, खरीदना है कि इस स्टॉक को इन लेवल्स पे बेचने का मतलब बनता ही नहीं है। दूसरी राय, अगर आप इस स्टॉक में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको आज बढ़िया तेजी मिल रही है। यहां पे आपसे मैं कहूंगा प्रॉफिट बुक करने की राय है, एग्जिट होने की राय होगी। आप नंबर्स का वेट ना करें, क्योंकि आप ट्रेड कर रहे हैं, इतना रिस्क क्यों लेना कि भाई अच्छा आपको मूव मिल गया है आज, तो फिर मेरे हिसाब से वेट करना बेकार है। या तो स्टॉक मूव नहीं करता कुछ भी, तो फिर हम सोचते भी ठीक है निकलना है या बने रहना है, बट मूव कर दिया तो मेरे हिसाब से अब आप कहीं ना कहीं यहाँ से एग्जिट ले सकते हैं। अच्छा, अब आते हैं फ्रेश एंट्री कि मैं भाई फ्रेश एंट्री लेना चाहता हूं, आइदर लॉन्ग साइड पे लूं या शॉर्ट साइड पे लूं। तो यहां मैं आपसे कहूंगा आपको कुछ नहीं करना चाहिए, आपको नंबर का वेट करना चाहिए। कल आपको ट्रेड इनिशिएट करना चाहिए। शाम को कंपनी 4 से 5 बजे के करीब नंबर्स पेश करेगी और नंबर जैसे ही आएंगे मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा। नंबर्स के बाद ही आपको कोई भी मूव लेना चाहिए। स्टॉक बहुत स्ट्रांग दिख रहा है और स्ट्रांग दिख रहा है तो ऐसा लग रहा है जैसे नंबर्स पॉजिटिव साइड पे रहने चाहिए, स्टॉक का रिएक्शन पॉजिटिव साइड पे रहेगा। स्टॉक डेज हाई के आसपास ट्रेड करता हुआ दिख रहा है और 3300 पे चार्ट पैटर्न की बात करें तो हेड एंड शोल्डर बन रहा था। स्टॉक में हेड एंड शोल्डर का जो ब्रेकडाउन था वो 3190 पे होना था। कल भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां मैंने आपके साथ यही लेवल शेयर करा था कि जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं करता ट्रेडर्स को दिक्कत नहीं लेनी है। आज एक बढ़िया मूव मिल गया, गैप अप मिला और उसके बाद और तेजी बनी है। तो डेज हाई पे ये स्टॉक, ऐसा नहीं है नीचे आया, तो आपको यहाँ पे मेरे हिसाब से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बने रहने की राय होगी, होल्ड करने की राय होगी और गिरावट होती है अगर किसी भी रीजन से तो खरीदने की राय होगी। मैं लॉन्ग टर्म निवेशक के लिए बोलूंगा ये स्टॉक आपको आने वाले समय में 4000, 4500 और 5000 भी दिखाएगा। हो सकता है एक साल दो साल लग सकते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट कराए तो डेफिनेटली बने रहो। क्वालिटी स्टॉक है, आपको गिरावट में मिल रहा है, आपका मौका है, खरीदारी करने के मौके ढूंढे। केवल शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो 6% इक्विटी ऐसी है जो आपके और मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है। अदरवाइज सारा का सारा माल बड़े लोग खरीद के बैठे हैं, F I I, D I I और प्रमोटर्स। तो आपको समझना चाहिए कि स्टॉक में दम है। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.